उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सभी शिक्षार्थियों को मेरा नमस्कार। प्रसार कार्यक्रम प्रबंधन एवं सतत विकास की पिछली इकाई में आपने कार्यक्रम नियोजन और कार्यक्रम नियोजन के विभिन्न पहलुओं को समझा और आज हम चर्चा करेंगे कि कैसे प्रसार शिक्षा की विकास में महत्वपूर्ण भूमिका है। आप सब जानते ही हैं कि ग्रामीण जीवन मुख्य रूप से कृषि तथा कृषि पर आधारित उद्योगों पर निर्भर है। इसलिए कृषि तथा कृषि से संबंधित उद्योग धंधों को विकसित करना, कुटीर उद्योगों को स्थापित करना प्रसार शिक्षा का महत्वपूर्ण उद्देश्य है। प्रसार शिक्षा का कार्यक्षेत्र अत्यंत व्यापक और विस्तृत है। प्रसार शिक्षा का सीधा संबंध मानव विकास से विशेषकर ग्रामीण लोगों के विकास से है। यह प्रत्यक्ष रूप से तो ग्रामीणों के विकास से संबंधित है, परंतु परोक्ष रूप से राष्ट्र के विकास से भी जुड़ा हुआ है। प्रसार शिक्षा का कार्य क्षेत्र न केवल कृषकों के लिए है, बल्कि गृहिणियों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। घर परिवार के सदस्यों के लिए भोजन पानी की व्यवस्था करना, बच्चों की देखभाल करना, महिलाओं को समय तथा संसाधनों के सही इस्तेमाल करना इत्यादि गृह विज्ञान प्रसार शिक्षा के अंतर्गत आता है। राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक उन्नति में महिलाओं के योगदान को नकारा नहीं जा सकता। ग्रामीण समाज के उत्थान को दृष्टिगत रखते हुए सामुदायिक विकास योजना की शुरुआत की गई, जिसमें महिलाओं का भी सहयोग लिया गया। तो आइए सबसे पहले प्रसार शिक्षा को समझते हैं। प्रसार शिक्षा दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रसार तथा शिक्षा। प्रसार अंग्रेजी के शब्द एक्सटेंशन का हिंदी रूपांतरण है। एक्सटेंशन शब्द लैटिन भाषा के शब्द एक्स तथा टेंसियो से मिलकर बना है, जिसमें एक्स का अर्थ है आउट यानी बाहर तथा टेंसियो का अर्थ है फैलाना या टू स्प्रेड या जिसको हम विस्तार करना या टू एक्सटेंड भी कहते हैं। प्रसार का अर्थ शाब्दिक और व्यवहारिक दोनों प्रकार से किया जा सकता है। शाब्दिक अर्थ से तात्पर्य है फैलाना, अर्थात अधिक से अधिक लोगों को प्रभावित करना या अधिक से अधिक लोगों तक किसी जानकारी को पहुंचाना। व्यवहारिक रूप से इसका तात्पर्य है कि कृषि, घर और मनुष्यों के जीवन का विकास करने के लिए जो भी कार्य सरकार और जनता के सहयोग से किया जाए उसे प्रसार का कार्य कहते हैं। प्रसार के कुछ लक्ष्य हैं, जैसे जनता के ज्ञान में परिवर्तन, कार्य करने की क्षमता में परिवर्तन, कार्य करने के ढंग में परिवर्तन, जनता की मनोवृत्ति में परिवर्तन इत्यादि। शिक्षा शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द इड्यूसेरे से होती है, जिसका अर्थ है बाहर निकलना। शिक्षा मनुष्य के व्यवहार में वांछनीय परिवर्तन लाने की एक प्रक्रिया है।
फाब्रिल के अनुसार शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक बालक अपनी शक्तियों का विकास करता है। धामा और भटनागर के अनुसार शिक्षा या अध्ययन के माध्यम से ज्ञान और आदतों के प्रदान करने या प्राप्त करने की प्रक्रिया है। गी एच थॉमस के अनुसार शिक्षा के अर्थ वातावरण के उसके प्रभाव से है, जो कि व्यक्ति में उसके व्यवहार, विचार तथा आचरण की आदतों में स्थायी परिवर्तन लाता है। इसके अलावा बाकी परिभाषाओं से भी हम जान सकते हैं कि शिक्षा व्यक्तियों की क्षमताओं को विकसित करने की प्रक्रिया है, ताकि वे अपनी परिस्थिति पर समुचित ढंग से प्रतिक्रिया दे सकें। अब बात करते हैं प्रसार शिक्षा की। कैलसे और हरने के अनुसार प्रसार स्कूल के बाहर की एक शिक्षा पद्धति है, जिसमें वयस्क तथा युवा पुरुष या स्त्रियाँ कार्य करके सीखते हैं। यह सरकार, लैंड ग्रांट कॉलेज तथा जनता के बीच सहयोगात्मक संबंध है, जो जनता की आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए सेवाओं और शिक्षा की व्यवस्था करती है। इसका मूलभूत उद्देश्य व्यक्ति का विकास करना है। प्रसार शिक्षा वह शिक्षा है जो विद्यालय अथवा कोई भी सुव्यवस्थित संस्थान की सीमाओं से बाहर युवाओं तथा प्रौढ़ों को दी जाती है। यह शिक्षा अत्यंत ही लचीली होती है, जो मुख्य रूप से ग्रामीणों को दी जाती है। यह शिक्षा निरंतर चलने वाली शिक्षा है, जिसका कहीं कोई अंत नहीं है। यह शिक्षा किसी विशेष पाठ्यक्रम से जुड़ी नहीं होती है और न ही किसी विद्यालय या प्रशिक्षण संस्था के नियमों में बंद कर दी जाती है। इस शिक्षा के द्वारा ग्रामीण अपने व्यवहार, ज्ञान, कौशल तथा अभिवृत्तियों में परिवर्तन कर अपने जीवन स्तर को ऊँचा उठा सकते हैं। ग्रामीण लोगों के लिए प्रसार का अर्थ है कृषि और गृह अर्थव्यवस्था में शिक्षा। यह शिक्षा व्यवहारिक है, जिसका लक्ष्य खेत और घर में सुधार लाना है। लीगन्स के अनुसार प्रसार शिक्षा एक व्यवहारिक विज्ञान है, जिसमें अनुसंधान से विषय सामग्री ली जाती है। क्षेत्र अनुभव और संबंधित व्यवहारिक सिद्धांतों को सम्मिलित करके ऐसी विधि को निकाला जाता है, जिसमें वयस्कों और युवा पुरुषों की स्कूल से बाहर की समस्याओं को हल करने का प्रयास किया जाता है। उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि प्रसार शिक्षा एक अनौपचारिक शिक्षा है, जो ग्रामीण मनुष्य के ज्ञान, कार्य करने की क्षमता एवं मनोवृत्ति में एक वांछित परिवर्तन लाती है, जिससे कि वह अपना सामाजिक, आर्थिक, मनोवैज्ञानिक स्तर ऊँचा कर सके। अब बात करते हैं प्रसार शिक्षा के दर्शन यानी फिलॉसफी की। प्रसार दर्शन का केंद्र बिंदु मानव है। इसका उद्देश्य मानव का सर्वांगीण विकास है। व्यक्ति के ज्ञान, कौशल, दृष्टिकोण, मनोवृत्ति में परिवर्तन लाकर रहन सहन के स्तर तथा जीवन स्तर को ऊँचा उठाना ही इसका प्रयास है। प्रसार शिक्षा की शिक्षण विधियाँ, दर्शन सभी कुछ मानव के चहुमुखी विकास के लिए आवश्यक है।
ओपी धामा के अनुसार प्रसार शिक्षा की फिलॉसफी में कुछ बातों को प्राथमिकता दी गई है, जैसे आत्म सहायता, मनुष्य सबसे बड़ा साधन के रूप में। अगली यह कि एक सामुदायिक प्रयास है, यह गणतंत्र की आधारशिला पर आधारित है। इसमें ज्ञान एवं अनुभव के दो रास्ते हैं। कार्यक्रम देखने और करने द्वारा रुचि उत्पन्न करने पर आधारित है। कार्यक्रम में नेतृत्व की विकास तथा ऐच्छिक सहकारिता को आधार माना जाता है। मनुष्य को शिक्षित बनाना एवं समझना, कार्यक्रमों में मनुष्यों की मनोवृत्ति और आस्थाओं पर आधारित होना और इसका एक मुख्य विशेषता है कि यह कभी न समाप्त होने वाली एक प्रक्रिया है। अब जानते हैं प्रसार शिक्षा के सिद्धांतों के बारे में, जिनमें से सबसे पहला है रुचि तथा अनुभूति आवश्यकता का सिद्धांत। किसी भी प्रसार कार्यक्रम को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए आवश्यक है कि यह लोगों की रुचियों तथा अनुभूत आवश्यकताओं के अनुसार किया जाए। इस सिद्धांत को ध्यान में रखते हुए प्रसार कार्यकर्ता को स्थानीय लोगों की आवश्यकता का पता लगाना चाहिए। ऐसा करने से लोगों में रुचि पैदा होती है। दूसरा है सहभागिता एवं सहयोग का सिद्धांत। किसी भी प्रसार कार्यक्रम की सफलता के लिए लोगों की सहभागिता और सहयोग अत्यंत आवश्यक है। प्रसार शिक्षा दो तरफा शिक्षण प्रणाली है, जिसमें शिक्षक एवं शिक्षार्थी दोनों को ही परस्पर मिलजुल कर एक दूसरे के सहयोग से कार्य करना होता है। अकेला ना तो ग्रामीण जनता समस्याओं का समाधान कर सकती है और न ही प्रसार प्रशिक्षक उन्हें ज़बरदस्ती किसी चीज़ के बारे में बता सकता है। कार्यक्रम की सफलता के लिए प्रसार कार्यकर्ता के साथ ही लोगों की सहभागिता एवं सहयोग भी आवश्यक है। लोगों को यह आभास होना चाहिए कि यह हमारा कार्यक्रम है, हमारे लिए है तथा इसे सफल बनाने के लिए हम सब की भागीदारी ज़रूरी है। अगला सिद्धांत है सांस्कृतिक भिन्नता का सिद्धांत। भारत एक लोकतांत्रिक देश है। यहाँ अनेक प्रकार की भाषाएँ, रीति रिवाज, खान पान, धर्म, परंपराएँ अर्थात सांस्कृतिक भिन्नता देखने को मिलती है। इसलिए प्रसार कार्यकर्ता को प्रसार कार्यक्रम को प्रारंभ करने से पहले कार्यक्षेत्र तथा वहाँ रहने वाले लोगों की सांस्कृतिक विभिन्नता का जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चौथा है व्यवहारिक विज्ञान तथा प्रजातांत्रिक पहुँच का सिद्धांत। प्रसार शिक्षा प्रजातांत्रिक सिद्धांत तथा व्यवहारिक विज्ञान पर आधारित एक शिक्षा है। प्रसार शिक्षा दो तरफा शिक्षण प्रणाली है, जिसमें शिक्षक तथा शिक्षार्थी दोनों ही समान रूप से सीखने और सिखाने की प्रक्रिया में भाग लेते हैं। वास्तविक स्थिति पर लोगों के साथ विचार किया जाता है, जिसमें सभी लोगों की कार्य में भागीदारी सुनिश्चित की जाती है।
प्रसार कार्यकर्ता वैज्ञानिक खोजों को नवीन रूप देता है, जिससे ग्रामीण जनता उसे अपना सके और अपना जीवन यापन बेहतर कर सके। अगला है करके सीखने का सिद्धांत, जिसे लर्निंग बाय डूइंग भी कहते हैं। इस सिद्धांत के अनुसार ग्रामीणों को स्वयं करके तथा स्वयं भाग लेकर सीखने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। जब व्यक्ति किसी काम को स्वयं करता है तो उसे व्यवहारिक ज्ञान भी होता है तथा उसे करने में होने वाली कठिनाइयों का भी अनुभव होता है। इन्हीं कठिनाइयों को प्रसार कार्यकर्ता उन्हें समझा सकता है, जिससे कि ग्रामीणों को सीधा अनुभव प्राप्त होता है। अगला है प्रशिक्षित विशेषज्ञों का सिद्धांत। ग्रामीणों की समस्या किसी एक विषय से जुड़ी नहीं होती है। ऐसी परिस्थिति में आवश्यक नहीं है कि प्रसार कार्यकर्ता को सभी विषयों की पूर्ण जानकारी हो, क्योंकि वह सभी विषयों के विशेषज्ञ नहीं होते हैं। इसलिए वह आवश्यकता अनुसार प्रशिक्षित विशेषज्ञों को ग्रामीणों को प्रशिक्षण देने तथा समस्याओं का समाधान करने के लिए बुलाते हैं। इसके बाद आता है प्रसार शिक्षण विधि में अनुकूलन का सिद्धांत। प्रसार कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए उपयुक्त शिक्षण विधियों का चयन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक शिक्षण विधि जो किसी खास लोगों के लिए उपयोगी है, वही शिक्षण विधि किसी दूसरे के लिए अनुपयोगी सिद्ध हो सकती है। अतः प्रसार कार्यकर्ता को प्रसार विधियों का ज्ञान होना चाहिए, जिससे वह स्थिति व ग्रामीण जनता की विशेषताओं के अनुसार प्रसार विधियों का चयन कर सके। शिक्षण विधियों में लचीलापन होना चाहिए ताकि विभिन्न आयु, शिक्षा या दशा के आधार पर लोगों के लिए उपयोग किया जा सके। फिर आता है नेतृत्व का सिद्धांत। प्रसार शिक्षा की सफलता के लिए स्थानीय नेताओं का सहयोग व सहभागिता आवश्यक है। स्थानीय नेता गाँव में नए विचारों को फैलाने के सबसे उत्तम साधन होते हैं। ग्रामीण लोग अपने नेता पर पूरा विश्वास करते हैं, अतः प्रसार कार्यकर्ता के द्वारा उचित नेता का चयन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। प्रसार कार्यकर्ता गाँव के प्रभावशाली लोगों से चर्चा कर अच्छे नेता की पहचान कर उन्हें प्रशिक्षित करते हैं। इसके बाद आता है पूर्ण परिवार का सिद्धांत। प्रसार शिक्षा सिद्धांत केवल एक व्यक्ति के विकास पर निर्भर नहीं होता है, अपितु पूरे परिवार का विकास करना होता है, क्योंकि परिवार ही मिलकर समाज का निर्माण करते हैं। सामाजिक संरचना में परिवार केंद्र में होता है, अतः केंद्र का ध्यान रखना ज़रूरी है। प्रसार शिक्षा के अंतर्गत यदि कार्यक्रम परिवार के सभी सदस्यों को ध्यान में रखकर बनाए जाते हैं तो निश्चित ही सफल होते हैं। फिर आता है संतुष्टि का सिद्धांत। मनुष्य जीवित प्राणी है, उसमें भावनाएँ हैं, सोच समझ है, बुद्धि है, अतः वह दिल दिमाग से संतुष्ट होंगे तभी कार्यक्रम में भाग लेंगे, नवीन जानकारियों को अपनाएँगे। जब ग्रामीण लोग प्रसार कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे तभी वे अगली बार भी कार्यक्रम में उपस्थित होंगे, अन्यथा वे कार्यक्रम को बीच में ही छोड़ देंगे।
इसके बाद आता है मूल्यांकन का सिद्धांत। एक निश्चित समय के बाद प्रसार कार्यों का मूल्यांकन करना अति आवश्यक है। इससे कार्यक्रम की अच्छाई व कमियों का पता चलता है, जिससे वह समय रहते कार्यक्रम में बदलाव किए जा सकते हैं। इसके बाद आता है तटस्थता का सिद्धांत। प्रसार कार्यकर्ता को कभी भी स्थानीय राजनीति में सम्मिलित नहीं होना चाहिए। कार्यकर्ता को तटस्थ रहना चाहिए, अर्थात उसे किसी व्यक्ति विशेष के प्रति रुचि या द्वेष नहीं रखना चाहिए। इसके बाद आता है प्रोत्साहन का सिद्धांत। प्रसार कार्य में प्रोत्साहन के सिद्धांत का बहुत महत्व है। दबाव से कोई भी प्रसार कार्य नहीं हो सकता है। इसके लिए कार्य में सक्रिय लोगों की पहचान कर उन्हें प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे कि वे उत्साह से प्रसार कार्य में निरंतर सक्रिय हो सकें। अब बात करते हैं प्रसार शिक्षा एवं कृषि विकास की। कृषि शिक्षा में किसानों, पशुपालकों इत्यादि को समय समय पर कृषि में होने वाले बदलावों, उन्नत बीजों, प्रभावी कीटनाशकों, उर्वरकों, कंपोस्ट खाद, उन्नत कृषि उपकरणों, पशुओं की देखभाल, पशुओं की मौसमी बीमारियों से बचाव के तरीके आदि के बारे में बताया जाता है तथा अपनाने के लिए प्रेरित किया जाता है। कृषि प्रसार सामान्यतः ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कृषि पद्धतियों से संबंधित सूचना, ज्ञान और कौशल किसानों को विभिन्न चैनलों के माध्यम से संप्रेषित किए जाते हैं। कृषि प्रसार का प्राथमिक लक्ष्य कृषक परिवारों को तेज़ी से परिवर्तित होती हुई सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए उनके उत्पादन और विपणन संबंधी रणनीतियों को उनके अनुकूल बनाने में सहायता करना है, ताकि वे आगे चलकर अपने निजी तथा समुदाय की प्राथमिकताओं के अनुसार अपने जीवन को ढाल सकें। कृषि क्षेत्र में ज्ञान और निर्णय लेने की क्षमता यह अवधारित करती है कि किस प्रकार उत्पादन कारकों अर्थात मृदा, जल और पूंजी का उपयोग किया जा सकता है। ज्ञान का सृजन करने और उसको प्रसार करने तथा कृषकों के निर्णय लेने में सक्षम बनाने के लिए कृषि प्रसार केंद्रीय भूमिका निभाता है। अतः प्रसार अधिकांश विकास की परियोजनाओं में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब बात करते हैं प्रसार शिक्षा एवं गृह विज्ञान की। गृह विज्ञान कलात्मक एवं विज्ञान का विषय है, जिसमें विज्ञान के साथ साथ कला की पढ़ाई कराई जाती है। गृह विज्ञान विषय के अंतर्गत आहार विज्ञान एवं पोषण, गृह प्रबंध, वस्त्र विज्ञान एवं परिधान, बाल विकास एवं पारिवारिक संसाधन, गृह विज्ञान तथा प्रसार शिक्षा के बारे में सिखाया जाता है। जहाँ आहार एवं पोषण विज्ञान, वस्त्र विज्ञान वैज्ञानिक विषय है, वहीं मातृकला एवं शिशु कल्याण, वस्त्र सिलाई कटाई एवं कढ़ाई गृह प्रबंध कला का विषय है।
राष्ट्र के विकास में गृह विज्ञान की अहम भूमिका है। भारत देश की आधी आबादी महिलाओं की है और जब महिलाएँ सुशिक्षित, समझदार, दूरदर्शी, व्यवस्थित तथा कर्तव्यनिष्ठ होंगी तो राष्ट्र का विकास होगा। राष्ट्र के विकास में गृह विज्ञान का योगदान कई क्षेत्रों में है, जैसे स्त्री शिक्षा, पोषण, स्वास्थ्य, भोज्य पदार्थ के परिरक्षण तथा संचयन, रहन सहन के स्तर को ऊँचा उठाने में, बाल शिक्षा तथा प्रौढ़ शिक्षा के विकास, रोज़गार के क्षेत्र, पर्यावरण संरक्षण और जनसंख्या नियंत्रण में। गृह विज्ञान के संदर्भ में प्रसार शिक्षा का उद्देश्य ग्रामीण स्त्रियों को इस योग्य बनाना है कि वे घर तथा परिवार की स्थिति में सुधार लाएँ, जिससे उनका जीवन स्तर एवं रहन सहन स्तर को ऊँचा उठाया जा सके। जैसे गृहिणियों को उपलब्ध संसाधनों का प्रयोग करके सिखाना, ग्रामीण महिलाओं को उनके आसपास उपलब्ध प्राकृतिक संसाधनों के बारे में जानकारी दी जाती है, उन्हें प्राकृतिक संसाधनों के इस्तेमाल करके धनोपार्जन के तरीके बताए जाते हैं। फिर है वैज्ञानिक तरीकों से घरेलू कार्यों को करना गृह विज्ञान के अंतर्गत सिखाया जाता है। इसके बाद है कम से कम धन व्यय करके एवं अल्प संसाधनों में जीवन स्तर को ऊँचा उठाने में सहयोग करना भी गृह विज्ञान का एक लक्ष्य है। इसके बाद गृह विज्ञान का लक्ष्य है ग्रामीण महिलाओं का सरकारी तथा गैर सरकारी संस्थाओं तथा संगठनों के साथ संपर्क स्थापित करना। गृह विज्ञान प्रसार कार्यकर्ता ग्रामीण महिलाओं के सर्वांगीण विकास हेतु विभिन्न संस्थाओं तथा संगठनों से संपर्क स्थापित करवाने में मदद करवाते हैं, जिससे ग्रामीण महिलाएँ स्वरोजगार स्थापित करने के लिए संस्थाओं की मदद ले सकें। ग्रामीणों को पुरानी सोच, रूढ़िगत कार्य प्रणालियों तथा कार्यकुशलता में सुधार लाकर नवीन आविष्कारों, उपकरणों, विचारों, तथ्यों को अपनाने के लिए प्रेरित करती है। तो शिक्षार्थियों, आज की इस इकाई में हमने जाना कि प्रसार शिक्षा का कार्यक्षेत्र अत्यंत व्यापक एवं विस्तृत है। ग्रामीण विकास से संबंधित सभी क्षेत्रों से इसका गहरा संबंध है। प्रसार शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है सामुदायिक और व्यक्तिगत प्रयासों से शहरी अथवा ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के भौतिक, आर्थिक तथा सामाजिक खुशहाली के क्षेत्र में निरंतर विकास की दिशा में काम करना। गृह विज्ञान के संदर्भ में प्रसार शिक्षा का उद्देश्य ग्रामीण स्त्रियों को इस योग्य बनाना है कि वे घर तथा परिवार की स्थिति में सुधार लाएँ, जिससे उनका जीवन स्तर एवं रहन सहन के स्तर को ऊँचा उठाया जा सके। सामुदायिक विकास स्वयं जनता के प्रयत्नों द्वारा ग्रामीण जीवन की प्रगतिशील पद्धतियों के परिवर्तन की प्रक्रिया है, जिससे ग्रामीण जनता के आर्थिक, सामाजिक, नैतिक, शैक्षणिक आदि क्षेत्र में विकास किया जाता है। धन्यवाद।